अभी एक नेता जी ने, मैंने अभी सुना, एक नेता जी ने बोला कि राम जी माल स्खाते थे अब वो नेता जी को यह नहीं पता देखो, सास्त्रों को ना पढ़ना पढ़ता है तब उसका अर्थ समझ में आता है, अब बिना पढ़े तो आप कुछ भी बोलिए एक नेता जी बोले के बालमी की रामान में तो लिखा है अब उन्हें ये नहीं पता नेता जी को कि पढ़ना पढ़ता है सास्त्रों को गुरू परंपरा से संस्कृत पढ़ोगे ना तब ना संस्कृत का अर्ध कर पाओगे आपको जो भासा आती ही नहीं है उस भासा का अर्ध आप क्या करेंगे बालमी की रामान में कि स्लोक आता है वो श्लोक इस तरह से है इसमें आया है अईडेयम मांसम अब यहां नेता जी ने कहा कि देखो लिखा है मांसम अब यहां उन मूर्खों को क्या समझाए सास्त्रों का अर्ध करने के लिए सास्त्रों को पढ़ना पढ़ता है यहां पर लिखा है अईडेयम मांसम इसका अर्ध है कि जंगल में एक फल होता है गजकन्द उस गजकन्द नाम के फल का जो गूदा होता है उस गूदे को संस्कृत में मांस कहते है गजकन्द नाम का जो कंद है जैसे कंद मूल और फल होता है न तो कंद अलग है फल अलग है फूल अलग है फूल भी हम खाते हैं जैसे फूल गोभी तो फूल गोभी का फूल खाया जाता है जैसे पत्ता भी खाया जाता है पालक का पत्ता भतुय का पत्ता ये सब पत्ते ऐसे ही एक होता है कंद जैसे कंद का नाम है गजकंद उस गजकंद वो जंगल में मिलता राम जी 14 साल बनवास में थे ना तो जंगल के कंद मूल फल खाते थे तो जो गजकंद नाम का फल है उसक के गूदे को संस्कृत में मांस कहते हैं, अब नेता जी को ये अर्थ तो पता था निए, कि उस फलके गूदे का नाम मांस है, उनको लगा कि भगवान तो मांस खाते हैं, लिखा मांस, भाया ऐसे समझ में नहीं आएगा, सास्त्रों को गुरू परंपरा से बैठ कर पढ़ना पड़ता है इसलिए गुरुकुल होते हैं जो सास्त्रों का सही अर्थ समझाते हैं अब एक नेता जी ने बोला कि रामचरत मानस में गोष्वामी जी ने गलत लिख दिया डोल गवान शूद्र पसुनारी सकल ताड़ना के अधिकार अब उन्हों मूर्ख को यह नहीं पता कि ताड़ना सब्दकार्थ महां मारने से नहीं है देखने से ताड़ना मतलब देखना भी होता है कि फलाने ने हमें ताड़ दिया में इसरे देख लीए कि अब रामचरत मानस अबधी भासा में है और आवध में आज भी ताड़ना मतलब देखना होता है में बाल में कि राम्न संस्कृत भासा में और संस्कृत में मांस मतलब हो उसे गूदे को बोला जा और के लाड़ उस फल पसुसरो उसल तो कुछ लोग हैं जो अर्थ का अनर्थ करते हैं तो समाज अर्थ का अनर्थ ना करें इसके लिए उन्हें पढ़ना चाहिए भगवान राम शुद्ध शाकाहर 14 वर्ष तक उन्होंने नमक तक गिरहन नहीं किया नमक तक नहीं खाया केवल फलाहार कंद मूल फल जंगल में एक राम फल होता है जो राम जी खाते थे और केवल राम फल ही नहीं और भी बहुत सारी चीज़ें जंगल में होती है जो खाने योग होती है कई बार पेड़ के पत्ते खाने योग होते है बहुत सारी पत्ते खाय जाते है बहुत सारे फूल खाय जाते हैं तो जो खाने के पदा सबके नाम अलग अलग है मांस का अर्थ केवल मांस ही नहीं होता मांस के अर्थ भी बहुत होते हैं वह एक शब्द के दो अर्थ हो सकते सन मतलब पुत्र भी होता सन मतलब सूरी भी होता तो एक ही शब्द है पर उसके अर्थ दो है उसी तरह मानसम का जो अर्थ है मास से नहीं है हेरन का सेर का चीते का ये मानस का अर्थ नहीं यहाँ पर फल के गूदे का अर्थ है अवनेता जी को कौन समझा है पढ़े भी लिया करो समझ भी लिया करो इसलिए समाज अर्थ का अनर्थ ना करे इसलिए गौरी गोपाल गुरु कुल बच्चे पढ़ते हैं गौरी गोपाल गुरु कुल जहां 104 बच्चे पढ़ते हैं और ये दास अनिरुद्धन बच्चों से ना कोई शुलक लेता पढ़ने का केवल सास्त्रों का सही सही अर्थ गुरु जनों के द्वारा बतलाया जाता है ताकि हमारे और आपके ना रहने पर ऐसे सास्त्रों का कोई गलत अर्ध करें तो वो समाज को सही अर्ध बता सकें कि भ हुआ सास्त्रों में कुछ नहीं है सा कह कह के समाज में आज के युवाओं को सास्त्रों से अस्रद्धा हो गई और उन्होंने पढ़ना लिखना सास्त्रों को छोड़ दिया ना कोई गीता पढ़ता ना कोई रामचरदमानस पढ़ने वाले बचियों इसलिए पढ़ने वाल लेकिन वही समुद्र से जब वास्पी करण होता है बादल बनते हैं तो वही समुद्र का पानी जब बरसता है तो खारा बरसता है के मीठा बोलो मीठा उसी तरह सास्त्र जो है वेद जो है पुरान जो है ये समुद्र की तरह गहरे हैं और खारे हैं परंतु जब बादल बरसते हैं तो मीठे बरसते हैं इसलिए सास्त्रों को गुरु पढ़ाते हैं तो सास्त्रों का जो खारापन है वो समुद्र का खारापन बादल हटा देते हैं उसी प्रकार खारापन का मतलब है कि सास्त्रों की भासा इतनी कठिन है कि जल्दी समझ में नहीं आती उस इससे कठिन भासा को सरल भासा में गुरू जी समझाते हैं इसलिए गुरू करोना जरूरी है इसलिए हमारे यहाँ गूरु परंपरा से पढ़ा लिखा जाता है के गीता कौन पढ़ाएगा तुम अपने से गीता पढ़लो, कुछ समझ में ना हैगा आप अपने से पढ़लो, बेध़ पुराण कुछ ना समझ में आएगा जब तक इने कोई पढ़ाएगा अपने से तो आप गलत ही अर्थ करोगे, उसमें लिखा होगा, मांसम तो आप उसका मांस अर्थ करोगी, गलत हो जाएगा अब ताड़ना लिखा है अब ताड़ना मतलब मारना भी होता है और देखना भी होता है अब वहाँ ये युक्ति लगाना पड़ेगा कि यहां कौन सा अर्थ लगेगा के मारना लगेगा के देखना लगेगा अब वो आपने गलत एक चीज का गलत है तो पूरी बात गलत हो जाएगी सास्त्रों को समझाने वाले गुरु चाहिए पानी खारा है पर बादल मीठा करके बरसाएंगे समुद्ध सास्त्र खा रहे हैं पर गुरु जी मीठा करके सास्त्रों को समझाते हैं मीठा समझ में आ जाए तो किसको यह मांसम बाली समस्या समधान हो गया लिखा हुआ है वही हम बता रहे हैं अपने से नहीं बता रहे है मांसम कर्थ मांस से नहीं है और जहां जहां मांस सब्द आया है वहां मांस मतलब मांस मतलब मांस हार से नहीं वहां फलों के गूदे से समझ में आरी है बात अब जैसे बली सास्त्रों में एक जगा आया बली चड़ाओ तो लोगों को क्या लगा के बली का मतलब सास्त्रों में आया बलीदान बलीदान तो बलीदान कर थो लोगों ने समझ लिया बकरा चड़ाओ ना बलीदान का अर्थ बलीदान नहीं बली राजा बली के जैसा दान बलीदान बलीदान का मतलब क्या है राजा बली मतलब तीन पग भूमी में सब कुछ दे डाला जो अपने आपको भी दे डाले वो बलीदान है बली के जैसा दान बलीदान तो बली जैसा सर्वस्व देने का नाम बलीदान है ना कि किसी की गरदन काटना अब देखिए अर्थ था बली के जैसा दान पर अर्थ लगा लिया बलीदा बकरे काटने लग गए लाखों बकरे कट चुके एक सब्द कार्च गलत किया तो लाखों बकरे कट गए ये वही लोग हैं जो अर्थ का अनर्थ कर डालते बलीदान मतलब राजा बली के जैसा दान बली के जैसा बली ने सरवस्वदान कर दिया बामन भगवान को बली के जैसा दान बलीदान है बलीदान का मतलब जान लेना नहीं है हमारे देश के जवान अपना सरवच बलीदान देते हैं देश के लिए तो बताओ बलीदान देते हैं कि लेते हैं देतें, तो बलीदान का मतलब हुआ, अपने आपको देश के लिए समर्पित कर देना, तो तुम माता जी को समर्पित अपना गर्दन क्यों नहीं काटें, बकरे की क्यों काट जब बलीदान कर तुम ने करने हैं, तो अपनी काट लो बकरे की क्यों बलीदान का मतलब किसी की जान लेना नहीं अपने आपको मा के हवाले समर्पित कर देना मैं आपको चड़ा रहा हूं अपने आप ये बलीदान है लेकन अर्थ गलत बकरे को काटने का नाम उनको लगा ये बलीदान है जबकी बलीदान का सही अर्थ है जैसे हम लोग नारियल तोड़ते हैं न तो नारियल भी बलिदान हैं नारियल में भी जी होता है जान होती है तो हम लोग किसी की हत्या ना करके नारियल तोड़ना अच्छा नारियल किस किस रष्टी है आपको पता है ये बात नारियल ब्रह्मा जी ने नहीं बनाया नारियल किसने बनाया एक वार विश्वा मित्र जी गुस्सा हो गए विश्वा मित्र जी को जानते हूं जो राम जी को धनुर्वेद की सिक्षाएं दी हैं बहुत सारे राम जी के गुरू तो वसिष्ट जी है पर विश्वामित्र जी भी है विश्वामित्र जी वही है जो राम जी को ले गए और सिया जी से विवाहित्यादी कराने में विश्वामित्र जी थे तो विश्वा मित्र जी को एक बार गुस्सा आया बोले मैं अलग से सरष्टी करूँगा तो ब्रह्मा जी की सरष्टी अलग थी और विश्वा मित्र जी तने बड़े संतितने बड़े तपस भी कि उन्होंने अलग सरष्टी करने स्टार्ट की तो उन्होंने सरष्टी की तो सरष्टी में मा के पेट में क्या होता है पानी उस पानी में ही बच्चे का निर्मान होता है तो नारियल में भी पानी होता है और नारियल को ध्यान से देखें उसकी भी दो आखें होती है देखा तो ये जो नारियल है ना ये विश्वा मित्र जी का बनाया हुआ प्राणी है जीब वो बना रहे थे लेकिन बाद में पर रोका गया चाप ना करो महराज अलग से यहां वहां कि तुम्हारी श्रष्टी और स्रष्टी के लोग लड़ेंगे अब रोका गया पर बना तो चुके थी उन्होंने अपने तबके वल से एक जीब को पैदा कर दिया था और वो धीरे-धीरे बड़ा हो रहा था तब फिर रोक दिया तो फिर वो नारियल बनके रह ग बिल्कुल हुब हुब वो स्रश्टी होने जा रही जी पर बाद में रोक दिया गया इसलिए जहां बलीदान का अर्ज है वहां बलीदान में क्या चढ़ाओ बोले विश्वा मित्र जी की स्रश्टी का बलीदान कर दो मतलब नारीयल तोड़ दो यह हो गया बलीदान इसलिए हमार्या कोई भी सुबकार होता है नारीयल तोड़ा जाता है कि किसी जीव की हत्या ना करके नारीयल की बली・चढ़ा दी जाए यही है बलीदान कुछ लोग कद्दू काट जो पेठा कद्दू होता है ना पेठे वाला कद्दू उस कद्दू को काट कर भी बलिदान माना जाता है पूजा में पंडिजी कद्दू काट के बलिदान कराते हैं बलिदान का एक प्रोसेस होता है बलीदान का मतलब बकरे को काटना नहीं यह सब सास्त्रों के रहस यह देखो सास्त्रों की बाते हैं अब इतनी गहरी हैं कि आप लोग इसका अर्थ अब जहां आपको मिल जाएगा कि बलीदान अरे यहां दो लिका बलीदान चलो बकरा काटते हैं उस बलीदान के अर्थ को समझना पड़ेगा वह बलीदान का रहसी क्या , ताथपर क्या क्या कहना मेश आ ediyor है वह हो शब्द तो शास्ट्रों का अर्थ तो करो अनड़् न करो हा या ना? शुआ में आरही यह बात सास्त्रों कर्थ वही करेगा जो पढ़ा होगा गुरु परंपरा से वरना सीधा अनर्थ होगा